हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस video में हम लोग सीखेंगे महीनों के नाम हिंदी में। तो चलिए video को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला मंथ है January और ये 31 दिन का होता है, यानी कि वर्ष का सबसे पहला माह January माह होता है। दूसरा माह February होता है जो कि 28 दिन का होता है। ये वर्ष का दूसरा माह यानी कि सेकंड मंथ होता है। तीसरा है मार्च जो कि 31 दिन का होता है। ये वर्ष का तीसरा मंथ है। नेक्स्ट अगला है अप्रैल। अप्रैल यह वर्ष का चौथा माह है और ये 30 दिनों का होता है। नेक्स्ट अगला है मई। मई 31 दिन का होता है। नेक्स्ट है जून। जून जो कि 30 दिन का ये होता है। अगला है जुलाई। जुलाई जो कि 31 दिन का होता है और ये वर्ष का सातवां मंथ होता है। आठवां मंथ होता है अगस्त और ये 31 दिन का होता है, यानी कि जुलाई और अगस्त ये दोनों मंथ 31 दिन का होता है। अगला है सितंबर। सितंबर ये 30 दिन का होता है और ये मंथ वर्ष का नौवीं मंथ होता है। अगला है अक्टूबर जो कि 31 दिन का होता है। नवंबर ये 30 दिन का होता है और सबसे लास्ट है दिसंबर जो कि 31 दिन का होता है और ये वर्ष का सबसे अंतिम माह यानी कि बारहवां मंथ होता है। तो एक बार फिर से शुरू से लास्ट तक। सबसे पहला है January 31 दिन का, February 28 दिन का, मार्च 31 दिन का, अप्रैल 30 दिन का, मई 31 दिन का। नेक्स्ट अगला है जून। जून जो कि 30 दिन का होता है और ये वर्ष का छठा मंथ होता है। जुलाई 31 दिन का और अगस्त 31 दिन का, यानी कि जुलाई और अगस्त ये दोनों माह 31 दिन का होता है। ये वर्ष का सातवां और आठवां मंथ होता है। अगला है सितंबर। सितंबर वर्ष का नौवां मंथ है और ये 30 दिन का होता है। अक्टूबर 31 दिन का, नवंबर 30 दिन का और दिसंबर 31 दिन का। तो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम लोगों ने सीखे महीनों के नाम हिंदी में, साथ ही हम लोग सीखे महीनों के अंतर्गत आने वाले दिनों के बारे में। तो चलिए आज की इस video में बस इतना ही, मिलते हैं अगली video में कुछ और नए video के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।